तक इस समय बीजेपी घिरी हुई है और पहले से ज्यादा गिरी हुई भी नजर आ रही है। आप जानते हैं दोस्तों कि इस वक्त Rahul Gandhi Bharat Jodo Nyay Yatra निकाल रहे हैं। आज राहुल गांधी का काफिला बिहार से फिर से पश्चिम बंगाल पहुंचा है। आप याद कीजिए कि पश्चिम बंगाल से राहुल गांधी पहले असम थे, असम से पश्चिम बंगाल पहुंचे, पश्चिम बंगाल से राहुल गांधी बिहार पहुंचे थे, दो दिन बिहार में रहे और बिहार से अब ठीक आज ही के दिन वो पहुंचे हैं फिर से पश्चिम बंगाल। और दोनों ही राज्यों में यानी बिहार और पश्चिम बंगाल, दोनों राज्यों की सीमाओं पर राहुल गांधी के काफिले पर हमले की खबरें आई। राहुल गांधी की गाड़ी का शीशा आज टूटा, जिसके बारे में यह माना जा रहा है कि यह किसी ने गलत इरादों से किया है। हालांकि पहले इस बारे में यह भी कहा गया कि किसी और वजह से गाड़ी का शीशा टूटा है। इस पर आज जयराम रमेश ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस वो कर रहे थे, जयराम रमेश और कन्हैया कुमार, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये देखिए गाड़ी का शीशा पीछे जो है वो टूटा हुआ है और कन्हैया कुमार और जयराम रमेश से पत्रकारों ने पूछा तो जयराम रमेश ने भी ये कहा कि कुछ लोग ऐसा कर देते हैं। पत्रकारों के सवालों का जवाब उन्होंने दिया था, वो जवाब भी थोड़ी देर में आपको हम सुनाएंगे। लेकिन इस बार राहुल गांधी की यात्रा में शुरू से जितने अड़ंगे लगाए जा रहे हैं उसे देखते हुए माना जा सकता है कि राहुल की यात्रा को रोकने की कोशिश बड़ी साजिश का, कोई भी बड़ी साजिश का हिस्सा आज की घटना हो सकती है। वैसे राहुल की कार पर अगर किसी ने पत्थर चलाया भी है तो उसे याद रखना चाहिए कि राहुल गांधी ने एक साल पहले श्रीनगर में अपनी पहली पदयात्रा को खत्म करते हुए कहा था कि अगर उन पर कोई हमला होता है और उनकी टी शर्ट सफेद से लाल हो जाती है तब भी वे डरेंगे नहीं। चलिए जरा साल भर पहले चलते हैं। याद कीजिए आज की तारीख कौन सी है? आज इकतीस तारीख है और ठीक आज ही के दिन राहुल गांधी ने श्रीनगर में अपनी यात्रा समाप्त की थी। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, पहली यात्रा, ठीक आज ही के दिन राहुल गांधी ने श्रीनगर में शेरे कश्मीर स्टेडियम में जहां ये भाषण दे रहे हैं और वहां उन्होंने कहा था कि मेरी सफेद शर्ट जो, टी शर्ट जो है वो अगर लाल भी हो जाए तब भी मैं डरूंगा नहीं। सुन लेते हैं इनको।
और मुझे सिक्योरिटी वालों ने कहा, सिक्योरिटी वालों ने कहा था कि देखिए आप पूरे हिंदुस्तान में चल सकते हो, जम्मू में भी चल सकते हो, मगर आखिरी जो चार दिन हैं कश्मीर में आपको गाड़ी से जाना चाहिए।
वेणुगोपाल जी ने मुझे कहा पहले, और जो ऑर्गेनाइज कर रहे थे उन्होंने कहा, तीन चार दिन पहले एडमिनिस्ट्रेशन ने कहा कि देखिए, शायद डराने के लिए कि देखिए अगर आप पैदल चलेंगे तो आपके ऊपर ग्रेनेड फेंका जाएगा। तो मैंने सोचा, नहीं सुनिए, मैंने सोचा कि ऐसे करते हैं, मैं अपने घर वापस जा रहा हूं, चार दिन पैदल चलूंगा, अपने घर के जो लोग हैं उनके बीच में चलूंगा। और मैंने सोचा कि जो मुझसे नफरत करते हैं उनको क्यों ना मैं एक मौका दूं कि मेरी सफेद शर्ट का रंग बदल दें, लाल कर दें, क्योंकि मैं, मेरे परिवार ने मुझे सिखाया है, गांधी जी ने मुझे सिखाया है कि अगर जीना है तो डरे बिना जीना है, नहीं तो जीना नहीं है। तो मैंने मौका दिया।
तो सुन रहे थे आप राहुल गांधी को। ये इसलिए यहाँ आज की तारीख में, क्योंकि आज ही की तारीख में राहुल गांधी ने यह भाषण दिया था और आज की ही तारीख में उनकी गाड़ी के शीशे तोड़े गए। गाड़ी का जो शीशा तोड़ा गया तो उसके बाद पत्रकारों ने पूछा जयराम रमेश से, तो उन्होंने क्या कुछ कहा है जरा यह भी सुन लेते हैं, चर्चा आगे बढ़ाएँगे, सुनिए जरा।
देखिए, मणिपुर, नागालैंड, असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, बिहार, पश्चिम बंगाल, सभी जगहों में कहीं भी कांग्रेस की सरकार नहीं है। सभी जगहों में छोटे मोटे ऐसे चीजें होते हैं, हमें परेशानी का सामना करना पड़ता है। हमारे पोस्टर फाड़े गए थे जलपाईगुड़ी में, आज शीशा टूटा गया है, पर ये चलता रहता है। इससे भारत जोड़ो न्याय यात्रा रुकेगा नहीं, इससे इंडिया गठबंधन कमजोर नहीं होगा।
जो लोग इंडिया गठबंधन।
तो यहां साफ साफ कह रहे हैं जयराम रमेश कि इससे इंडिया गठबंधन कमजोर नहीं होगा, भारत जोड़ो यात्रा नहीं रुकेगी। और दूसरी तरफ आपने देख लिया, सुन लिया राहुल गांधी को डरो मत का नारा देते हुए ही राहुल गांधी इस बार भी यात्रा निकाल रहे हैं और उनकी निडरता से बीजेपी डरी हुई दिख रही है। आपको बता दूं कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले आज मोदी सरकार के कार्यकाल का अंतिम संसद सत्र शुरू हो गया है। कल मोदी सरकार अंतरिम बजट पेश करने जा रही है, लेकिन इससे पहले संसद के इस अंतिम सत्र की शुरुआत, बजट सत्र की शुरुआत में भी मोदी जी ने अपने विरोधियों पर तंज कसने से वो बाज नहीं आए और उन्होंने लोकतंत्र का चीरहरण जैसे भारी भरकम शब्दों के साथ विपक्ष की आलोचना की। आइए सुन लेते हैं मोदी जी को क्या कुछ कह रहे हैं। लोकतंत्र का चीरहरण मोदी जी कह रहे हैं, सुनिए जरा।
मैं आशा करता हूँ कि गत दस वर्ष में जिसको जो रास्ता सूझा उस प्रकार से संसद में सबने अपना अपना कार्य किया। लेकिन मैं इतना जरूर कहूँगा कि जिनको आदतन हुड़दंग करने का स्वभाव बन गया है, जो आदतन लोकतांत्रिक मूल्यों का चीरहरण करते हैं, ऐसे सभी माननीय सांसद आज जब आखिरी सत्र में मिल रहे हैं तब जरूर आत्मनिरीक्षण करेंगे कि 10 साल में उन्होंने जो किया, अपने संसदीय क्षेत्र में भी सौ लोगों को पूछ ले, किसी को याद नहीं होगा, किसी को नाम भी पता नहीं होगा जिन्होंने इतना हुड़दंग हो हल्ला किया होगा।
तो सुन रहे थे आप, सीधा सीधा हुड़दंग हो हल्ला, लोकतंत्र का चीरहरण। तो बजट सत्र से पहले मोदी ने विपक्ष पर हमला बोलते हुए कहा है कि लोकतंत्र का चीरहरण करने वाले मंथन करें और हंगामा करने वालों को याद नहीं रखा जाता। आपको बता दूं कि मोदी ने यह भी कहा है कि देश का बड़ा वर्ग लोकतंत्र प्रेमी है। देश के लोगों के लोकतंत्र प्रेम को मोदी अगर वाकई पहचानते होते तो फिर उनके नेतृत्व में बीजेपी इस तरह काम नहीं करती जो अब कर रही है। आज संसद के नए भवन में पहली बार राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू भी पहुँची। जी हां, पहली बार इस नए इस जो नया संसद भवन है उसमें पहुँची आज राष्ट्रपति महोदय।
और सत्र की शुरुआत में उनका अभिभाषण हुआ। हर बार होता है, बजट सत्र की शुरुआत होती है, अभिभाषण होता है राष्ट्रपति का, लेकिन इसमें आर्टिकल 370 और राम मंदिर का जिक्र कर उन्होंने बता दिया कि इस भाषण में मोदी सरकार की तारीफ के अलावा कुछ भी नहीं है। राष्ट्रपति के भाषण से निराश होकर मल्लिकार्जुन खड़गे, जो कांग्रेस के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने क्या कुछ कहा है, आइए जरा सुन लेते हैं।
राष्ट्रपति जी का अभिभाषण केवल मोदी जी का गुणगान गाना और अपने सरकार के ओर से बनाए हुए जो दस्तावेज थे उसी की वो तारीफ करना, यही हो सकता है उनको आदेश होगा, तो वही उन्होंने वहां पर अपने एक घंटा बीस मिनट के भाषण में दिया। मैं बोलूंगा है कि ये अभिभाषण जो उन्होंने दिया वो एक प्रोपेगेंडा और एडवर्टाइजमेंट मोदी जी का उसमें दिखने लगा और पूरा पॉलिटिकल था, इसमें कोई एक विजन नहीं था, लोगों को दिशा दिखाने का नहीं था, दलितों को, वंचितों को और ट्राइबल लोगों को उनके लिए क्या करने जा रहे हैं उसमें तो कुछ नहीं था। राष्ट्रपति जी का जो अभिभाषण अंदर हुआ, ये सब में रोजगार का एक शब्द भी नहीं है उसमें।
तो साफ साफ अपनी प्रतिक्रिया देते हुए मल्लिकार्जुन खड़गे घेरते हुए कहीं ना कहीं मोदी सरकार को और राष्ट्रपति महोदया को मल्लिकार्जुन खड़गे। खड़गे ने इसके अलावा लोकतंत्र का पाठ पढ़ाने वाले मोदी को यह भी याद दिलाया कि कैसे पिछले शीतकालीन सत्र में 100 से ज्यादा विपक्षी सांसदों को निलंबित कर दिया गया था। इन सांसदों का कसूर यही था कि वे संसद पर हमले की असली वजह और इस पर सरकार का बयान सुनना चाहते थे। याद होगा, संसद पर हमला न कहें बल्कि यह इतना जरूर था कि संसद के अंदर दो युवा घुस आए थे और दो युवा जो हैं वो बाहर थे, चार लेकिन सात लोग टोटल गिरफ्तार हुए हैं। दो जो अंदर दर्शक दीर्घा में आए थे और वहां से घुस आए थे, नीचे कूद पड़े थे, उनकी बात कर रहा हूं मैं। और लेकिन बदले में उन्हें संसद से ये बात जो है इसी पर चर्चा हो रही थी। और खास बात यह कि जो सांसद, विपक्षी दलों के सांसद थे, वो मांग कर रहे थे कि आखिर इसकी जांच हो, इस पर आकर गृह मंत्री अपना बयान दें, जवाब दें। लेकिन बदले में क्या हुआ? बदले में यह हुआ कि उन विपक्षी सांसदों को संसद से बाहर कर दिया गया। अब यह खबर आ रही है दोस्तों कि संसद में घुस आए आरोपियों को पुलिस थर्ड डिग्री टॉर्चर देकर उनसे जबरदस्ती विपक्ष के खिलाफ बयान दिलवाना चाहती है। देखिए, पुलिस जो है वो third degree, Delhi police third degree torture करके जबरदस्ती विपक्ष के खिलाफ बयान दिलवाना चाहती है ये पुलिस, दिल्ली पुलिस। ये बात खुद आरोपियों ने अदालत को बताई है और इस तरह की घटनाएँ लोकतंत्र के लिए गंभीर संकट का इशारा कर रही हैं। कल चंडीगढ़ में आपने देख लिया क्या कुछ हुआ। चंडीगढ़ में जिस तरह खुलेआम कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के वोटों को अमान्य करके बीजेपी को मेयर का चुनाव जितवाया गया है, वो ऐसे ही संकट का एक उदाहरण है। राहुल गांधी ने इस पर कल रात ट्वीट करते हुए जो कुछ कहा था उसको एक बार फिर से आपके सामने लाना जरूरी है, रखना चाहता हूं आपके सामने। देखिए, राहुल गांधी ने कल रात जो ट्वीट किया उसमें लिखा कि जो बीजेपी मेयर चुनाव में पूरी दुनिया के सामने लोकतंत्र की हत्या कर सकती है, जो बीजेपी मेयर चुनाव में पूरी दुनिया के सामने लोकतंत्र की हत्या कर सकती है, वो दिल्ली की सत्ता में बने रहने के लिए क्या करेगी, ये कल्पना से परे है। वर्षों पहले आज ही के दिन, जी हां, वर्षों पहले आज ही के दिन गोडसे ने गांधी जी की हत्या की थी। कल की बात है, 30 तारीख, और आज ही गोडसेवादियों ने उनके आदर्शों और संवैधानिक मूल्यों की बलि चढ़ा दी। ये कह रहे हैं राहुल गांधी। लेकिन दूसरी लाइन, वो दिल्ली की सत्ता में बने रहने के लिए क्या कुछ करेगी, ये कल्पना से परे है। ये दिल्ली की सत्ता यानी लोकसभा का चुनाव जो अभी आने वाला है, उसके लिए मोदी जी और बीजेपी क्या कुछ करेंगे, ये कल्पना से परे है। तो कांग्रेस और राहुल गांधी लगातार बीजेपी की नैतिक और संवैधानिक गिरावट की ओर देश का ध्यान दिला रहे हैं और इधर इंडिया के बाकी दल भी अब बीजेपी से मोर्चा लेने के लिए कमर कस चुके हैं। नीतीश कुमार ने तो पलटी मार ली है, लेकिन 10 फरवरी को जब विधानसभा सत्र में उन्हें फ्लोर टेस्ट का सामना करना पड़ेगा तो क्या उसमें बीजेपी और जेडीयू के लिए बाजी पलट जाएगी? यहां हम लिख भी रहे हैं, उस पर चर्चा करेंगे कि कैसे पलटी मार सकते हैं नीतीश कुमार। जो हम लिख रहे हैं इस पर जरूर चर्चा करेंगे। तो पलट जाएगी और इस पर अब सबकी निगाहें टिकी हुई हैं और कयास यही लग रहे हैं कि कांग्रेस और आरजेडी की मजबूती के आगे शायद बीजेपी बाजी बचा न पाए, यानी नीतीश कुमार का सियासी भविष्य अगले 10 दिनों में तय हो सकता है। वहीं झारखंड में भी हेमंत सोरेन पर ईडी का दबाव खास असर नहीं दिखा रहा है। हेमंत सोरेन ने खतरे को भांप लिया है और कहा जा रहा है कि वे अपने विधायकों को सुरक्षित जगह पर ले जा रहे हैं। सोरेन ने आज ईडी के अधिकारियों के खिलाफ रांची में एससी एसटी थाना में एफआईआर दर्ज करवाई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि 30 जनवरी को जब वो रांची पहुंचे, यानी कल जब वो रांची पहुंचे, तब मीडिया के द्वारा उन्हें मालूम हुआ कि ईडी के अधिकारियों ने उनको और उनके समाज को परेशान करने और उनकी प्रतिष्ठा को कम करने के लिए नई दिल्ली स्थित झारखंड भवन और उनके आवास पर छापेमारी की। तो दिल्ली से लेकर झारखंड तक, बिहार से बंगाल तक, संसद से सड़क तक बीजेपी कहीं भी खुला खेल खेलने की कोशिश कर रही है। वहीं कांग्रेस समेत इंडिया के दल उसे पूरी ताकत से रोक रहे हैं। इसमें जनता को भी नजर आ रहा है कि कौन सत्ता का कैसे दुरुपयोग कर रहा है। संसद से सड़क तक चल रहे संघर्ष में क्या होगा, लेकिन उससे पहले राहुल गांधी सड़क पे हैं। राहुल गांधी जब आज बिहार से निकले तो उन्होंने क्या कुछ कहा और बंगाल पहुंचे तो क्या कुछ कहा, ये दो छोटी-छोटी बाइट आपके सामने जरूर रखना चाहता हूं। और इसी बीच राहुल गांधी की गाड़ी पे, कार पे पिछला जो शीशा है उसको तोड़ा गया। क्या वो शीशा रस्सी से लग जाने से टूट गया? एक महिला, जैसा कि कांग्रेस ने स्पष्टीकरण दिया है, या यहां जो कह रहे थे जयराम रमेश, उनकी बात मानी जाए, किनकी बात मानी जाए, इस पर भी चर्चा करेंगे। पहले सुन लेते हैं राहुल गांधी के इस भाषण को।
पिछले साल कन्याकुमारी से कश्मीर तक यात्रा की, भारत जोड़ो यात्रा, जिसमें हमने नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलने की कोशिश की। और यही हमारा देश जो है नफरत का नहीं है, हिंसा का नहीं है, मोहब्बत का, भाईचारे का देश है। और इसीलिए हमने ये न्याय यात्रा मणिपुर से महाराष्ट्र तक न्याय यात्रा शुरू की है। इसमें मैं आपसे दो तीन चीजें कहना चाहता हूं। सबसे जरूरी बात जो भाईचारे की बात है, कोई भी देश बिना भाईचारे के प्रगति नहीं कर सकता है, मोहब्बत के बिना कोई देश आगे नहीं जा सकता है। और बीजेपी और आरएसएस के लोग देश में नफरत फैलाते जा रहे हैं, इसीलिए कांग्रेस पार्टी और इंडिया गठबंधन उनके सामने खड़ा है और हम उनको नफरत नहीं फैलाने देंगे। आप सब आए। आखिरी बात,
तो सुन रहे थे आप राहुल गांधी को, लेकिन ये तस्वीर देखिए, ये राहुल गांधी की ये भीड़ देखिए, ये तस्वीर देखिए, इससे आप समझ सकते हैं कि कितनी भीड़, कितना उत्साह है लोगों के बीच राहुल गांधी की एक झलक पाने को, उनके दो शब्द सुनने को। साफ-साफ ये तस्वीर आप देख रहे हैं हमारे राइट साइड इसी स्क्रीन पर। इस तस्वीर को देखकर आप समझ सकते हैं कि कितनी भीड़ है, कितना समर्थन है राहुल गांधी के साथ। राहुल गांधी जब मालदा पहुंचे, पश्चिम बंगाल पहुंचे, तो वहां पर समापन भाषण में क्या कुछ कहा है उसका भी एक अंश आपके सामने पेश करते हैं और सीधे चर्चा में चलेंगे। हमारे साथ कुछ साथी मौजूद हैं, वरिष्ठ साथी, उनसे आपका परिचय करवाऊंगा। ये पहुंच गए हैं मालदा, वहां पर क्या कुछ करें। अब भी इस कार्यक्रम के शुरू से शुरुआत के थोड़ी देर पहले राहुल ने अपने भाषण को खत्म किया, सुनिए जरा।
हमने भारत जोड़ो यात्रा की थी। बीजेपी आरएसएस के लोग देश में 24 घंटा नफरत और हिंसा फैलाने की काम कर, का काम करते हैं। मीडिया का पूरा कंट्रोल है। तो हमने सोचा कि हम कन्याकुमारी से कश्मीर 4000 किलोमीटर चल के देश को मोहब्बत मोहब्बत का मैसेज दें। और पिछली यात्रा में हमने एक नारा दिया, नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलनी है। और यही हमारी कोशिश है, क्योंकि हम जानते हैं कि देश नफरत से, हिंसा से प्रगति नहीं कर सकता है। देश मोहब्बत, इज्जत और भाईचारे से प्रगति कर सकता है। काफी लोगों ने हमें कहा कि देखिए आपने आपने कन्याकुमारी से कश्मीर तक तो यात्रा कर दी, मगर बंगाल का, असम का, बाकी स्टेट्स का क्या होगा? और उन्होंने हमें कहा कि देखिए आपको मणिपुर से महाराष्ट्र की भी भारत जोड़ो यात्रा करनी चाहिए। और बिल्कुल सही बात थी, सही सोच थी, इसीलिए हमने मणिपुर से महाराष्ट्र, मणिपुर से महाराष्ट्र हमने यात्रा की। मणिपुर से महाराष्ट्र मुझे घूमना।
तो राहुल गांधी साफ यहाँ दिखा, दिखाई दे रहा है कि इस जो उनका समर्थन, जन समर्थन उनको मिल रहा है उसको एंजॉय भी कर रहे हैं। एक तरफ राहुल गांधी इस पूरी यात्रा को कहीं ना कहीं एंजॉय कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ उनके काफिले पर और उनकी ही कार पर अगर किसी भी रूप में अगर हमला होता है, उनकी गाड़ी का शीशा अगर टूटता है, तोड़ा जाता है, तो इसके क्या मायने हैं। लेकिन चलिए।